बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका फिजिक्स टीचर मोहम्मद यूसुफ आपको Superior Group of Colleges Chawinda campus के लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम चैप्टर नंबर 18 के topic operational amplifier as inverter को डिस्कस करते हैं। लेक्चर हमारा है यहाँ पे टेंथ। तो डियर स्टूडेंट देखते हैं ज़रा ऑपरेशनल एम्पलीफायर, ये हमारे पास सर्किट डायग्राम इसकी बनाई गई है, इसको ज़रा देखते हैं। सर्किट डायग्राम ये बनी गई, इसके अंदर ये ऑपरेशनल एम्पलीफायर, ये सिर्फ ऑपरेशनल एम्पलीफायर, इसको हमने यूज किया है एज इन्वर्टर। मतलब ये है कि हमने इसके इन्वर्टर टर्मिनल पर इनपुट प्रोवाइड करनी है और आउटपुट हासिल करनी है। अब यहाँ पर हमारे पास इन्वर्टिंग टर्मिनल्स पर दो रेजिस्टेंस आर वन और are to connect की गई हैं। आपको पता है कि जो हमारे पास टर्मिनल अर्थ किया जाता है उसका वोल्टेज जो है वो जीरो होता है। इसके नॉन इन्वर्टिंग को हमने प्लस सिंबल से ज़ाहिर किया और इन्वर्टिंग टर्मिनल्स को हमने नेगेटिव सिंबल से ज़ाहिर किया है। जब हम यहाँ से इनपुट प्रोवाइड करते हैं तो रेजिस्टेंस आर वन में से करंट I one flow करती है और रेजिस्टेंस are to में से करंट I to flow करती है और आउटपुट हमें हासिल होती है इन दो टर्मिनल्स के दरमियान we not के बराबर होती है। डियर स्टूडेंट्स, हमें पता है कि हमने वर्चुअल प्रिंसिपल पढ़ा है। वर्चुअल प्रिंसिपल ये कहता है कि जो इसके पोटेंशियल डिफरेंस और इसके पोटेंशियल डिफरेंस का फर्क होता है, यानी इसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल दोनों का जो फर्क आता है, difference between the V plus and V negative, वो नियरली इक्वल टू जीरो है। ये वर्चुअल प्रिंसिपल है और यहां से हम देख सकते हैं कि V plus जो है वो V negative के इक्वल हो जाता है। अब हमने V plus को ग्राउंड किया हुआ है, इसका मतलब है कि इसका वोल्टेज जीरो हो जाएगा। अगर इसका वोल्टेज जीरो है, ये V plus है, तो अगर इसका वोल्टेज जीरो है तो लाजमी तौर पर ये हमारे पास जो नेगेटिव सिंबल है इसका वोल्टेज भी जीरो होगा, क्योंकि ये दोनों की वैल्यू जो है वो सेम आ रही है। तो लिहाजा आउटपुट वोल्टेज में भी हो सकती है प्लस वीसीसी या फिर नेगेटिव वीसीसी के बराबर, इन दोनों वोल्टेज में से किसी एक वोल्टेज के बराबर आउटपुट जो है वो हासिल हो सकती है। और ये मैक्सिमम वैल्यू जो आती है वो ट्वेल्व वोल्ट आती है। अगर यहाँ पर है तो ये प्लस ट्वेल्व वोल्ट होगी और यहाँ पर है तो ये नेगेटिव ट्वेल्व वोल्ट होती है। अब स्टूडेंट देखते हैं जो हमारे पास आउटपुट वोल्टेज हासिल होने के बाद हम देखते हैं, कैलकुलेशन करते हैं रेजिस्टेंस आर वन में से जो करंट फ्लो कर रही है, current flowing through resistance R one, इसको I one से लिखा है और ये ओहम्स लॉ से potential difference between input and inverting terminal over आ जाएगा हमारे पास आर वन।
यहाँ पर इसकी वैल्यू जीरो, पीछे हमने देखा है इसकी वैल्यू जीरो यहाँ पर पुट करते हैं, ये वैसे का वैसे ही आ जाएगा। इसमें से इसको माइनस करते हैं तो ये सेम वैसे की वैसे ही वैल्यू आ जाती है। ये करंट आ गई हमारे पास जो R1 में से फ्लो कर रही है। इसी तरह जो R2 में से करंट फ्लो कर रही है, R2 में से फ्लो करने वाली करंट अगेन यहाँ पर आ जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस इन्वर्टिंग टर्मिनल और आउटपुट के दरमियान जो दोनों के दरमियान ये डिफरेंस आ रहा है ये आ जाता है हमारे पास। इसकी वैल्यू तो आपको पता है ये जीरो है, यहाँ पर भी आप इसकी वैल्यू जीरो लगा देते हैं। ये देखिए हमने इसकी वैल्यू जब वो जीरो लगाई, ये we not वैसे का वैसे ही और ये minus V naught over R two जो वो वैसे का वैसे आ जाते हैं। अब पॉइंट पी पर किरचॉफ्स फर्स्ट रूल, ये हमारे पास पॉइंट पी है, ये पॉइंट पी, इस पॉइंट पर आप किरचॉफ्स फर्स्ट रूल जो है वो अप्लाई करते हैं। और किरचॉफ फर्स्ट रूल ये होता है इस पॉइंट की तरफ आने वाली तमाम करंट का मजमुआ और इस पॉइंट से आगे जाने वाली तमाम करंट्स का मजमुआ जो है वो किसके बराबर होता है, इक्वल होता है। Sum of all currents meeting at a point is equal to zero, ये हमारे पास फर्स्ट रूल है। तो यहाँ पर पॉइंट पी के ऊपर हमने जब ये रूल लगाया तो ये I one is equal to I two के बराबर आ जाएगा। I one की वैल्यू ये लिखी हुई यहाँ पर, ये वाली I one की वैल्यू, ये I one की वैल्यू है और ये हमारे पास आई टू की वैल्यू, दोनों वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दिया। ये I one की वैल्यू लगाई और ये यहाँ पर हमने आई टू की वैल्यू लगाई। अब स्टूडेंट यहाँ से आप इस are to को आप इधर ले जाएंगे, इधर ले जाके मल्टीप्लाई कर देंगे इसके साथ, या इन दोनों की आपस में जगह इंटरचेंज कर देंगे, ये यहाँ पर आ जाएगा और ये जो आई टू है, we input है वो यहाँ पर आ जाएगा, दोनों आपस में इंटरचेंज कर देते हैं। तो यहाँ पर जो negative R two over R one है, ये हमारे पास रिलेशन आ जाती है बिटवीन टू रेजिस्टेंस जो कि हमने ऑपरेशनल एम्पलीफायर के एक्सटर्नली यूज की गई है। और ये वाला जो हमारे पास रिलेशन आ जाती है आउटपुट वोल्टेज और इनपुट वोल्टेज के दरमियान जो रिलेशन है, इसको नाम दे देते हैं हम voltage gain of the amplifier. तो यहाँ से नेगेटिव सिंबल ये स्टूडेंट जाहिर करता है कि जो हमने इनपुट दी थी उसके फेज को इसने चेंज कर दिया, फेज शिफ्ट कर दिया, 180 के एंगल पर चेंज कर दिया। और ये तो देखें जरा, इसको गेन ऑफ the amplifier कह देते हैं। नेगेटिव सिंबल ये जाहिर कर रहा है कि जो हमने इनपुट प्रोवाइड की थी वो 180 के एंगल पर चेंज हो गई है। मतलब ये है कि जो हमने इनपुट ऐसे प्रोवाइड की थी, ये इनपुट हमने प्रोवाइड की थी ऐसे, ये इनपुट थी और आउटपुट जो हमें हासिल हुई थी, आउटपुट, आउटपुट की फॉर्म हमें इस तरह मिली थी, ये वाली शेप में।
ऐसे। मतलब यह है कि इसका जो फेस है वो उल्ट हो गया है, इसका positive half cycle negative half cycle में और नेगेटिव हाफ साइकिल जो पॉजिटिव हाफ साइकिल में चेंज हो गया। नेगेटिव साइन ये जाहिर कर रहा है और R2 और R1 ये जाहिर करता है कि ये जो गेन ऑफ द एम्पलीफायर है ये एक्सटर्नली कनेक्ट की गई R2 और R1 रेजिस्टेंस के ऊपर डिपेंड करता है। एम्पलीफायर के अंदर क्या हो रहा है इससे इसका कुछ लेन देन नहीं है, इसके ऊपर ये डिपेंड नहीं करता, ये सिर्फ इस चीज के ऊपर डिपेंड करता है कि R2 और R1 की वैल्यूज कितनी है, इनकी रेशो क्या है, इस चीज के ऊपर डिपेंड करता है। तो स्टूडेंट आज का टॉपिक जो कंप्लीट हुआ, नेक्स्ट किसी और टॉपिक में इंशाल्लाह हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।